वर्षों का विश्वास, दस हजार से ज्यादा doctors, Goal, nation's leading institute.
नमस्कार, आप देख रहे हैं City Post live. मैं हूं अभिषेक मिश्रा। नोटबंदी को लेकर bjp के सहयोगी लगातार सवाल उठाते रहे हैं। विपक्ष तो लगातार हमलावर रहा ही है, खुद bjp के सहयोगी भी हमलावर रहे हैं bjp पर, उन पर सवाल उठाते रहे हैं। नोटबंदी को लेकर सरकार की नीतियों पर सवाल उठाया है, जी एस टी पर सवाल उठते रहे हैं और सहयोगी और विपक्षी तमाम पार्टियों ने ये सवाल उठाया है। और अब चुनावी मौसम में JDU जो bjp की महत्वपूर्ण सहयोगी है, उसका नोटबंदी को लेकर एक बयान आया है और इस बयान के बाद NDA के अंदर खाने बवाल बढ़ सकता है, क्योंकि JDU ने कहा है कि नोटबंदी से जिस तरह की उम्मीद देश को थी, देश को निराश होना पड़ा है। नोटबंदी को लेकर जिस तरीके से आशा जगाई गई थी या जिस तरीके के परिणाम की उम्मीद देश कर रहा था, उस तरह का परिणाम नोटबंदी से नहीं सामने आया है। kc tyagi JDU महासचिव हैं, उन्होंने हमारे editor in chief Shrikant Pratyush sir से बातचीत की है। दिल्ली में यह एक्सक्लूसिव इंटरव्यू हुआ है और इस एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में k c tyagi ने नोटबंदी को लेकर यह बड़ा बयान दे दिया है। कह सकते हैं यह बवाली इंटरव्यू है। आप देखिए k c tyagi ने क्या कहा है।
ये एक निराशा का भाव अब से दो महीने पहले था। नोटबंदी से जैसे अपेक्षित नतीजों की देश अभिलाषा रखता था वो नहीं पूरी हो पाई। जी एस टी को लेकर के भी व्यापारी भी और किसान भी असहज महसूस करते थे और उसमें दर्जनों तरह के अमेंडमेंट करके यद्यपि उसको सुधारने का प्रयास किया है, लेकिन खासतौर से व्यापारी की, छोटे व्यापारी की नाराजगी थी। बेरोजगारी में जिस तरह की इच्छा अपेक्षाएं नौजवानों ने रखी थी, चूंकि एक चीज ध्यान रखिए, मोदी जी ने जाने अनजाने में एक्सपेक्टेशंस का ग्राफ बहुत ऊंचा कर दिया था और वो कितनी पूरी हो पाई हैं, कितनी नहीं हो पाई हैं, ये तो समय बताएगा, लेकिन उसको लेकर के एक निराशा का भाव था और एक आशा का भाव ये था कि इंडियन इकोनॉमी काफी पहले से सुदृढ़ हुई। भारत का मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर के जरिए और प्रधानमंत्री के जरिए भी एक जो दुनिया की बड़ी ताकतें हैं उसमें इसका नाम आया, इसका जिक्र आया, इसकी चर्चा हुई, इसका स्थान बना।
तो साफ तौर पर k c tyagi हमारे editor in chief Shrikant Pratyush sir से बातचीत करते हुए ये कहते हुए कि नोटबंदी को लेकर देश निराश हुआ है, देश की उम्मीदें जो नोटबंदी को लेकर थी वो पूरी नहीं हुई। जी एस टी को लेकर भी बड़ा बयान दिया है k c tyagi ने। जी एस टी को लेकर आपने सुना उन्होंने क्या कहा। उन्होंने कहा कि व्यापारी असहज हुए हैं जी एस टी को लेकर। तो हालांकि k c tyagi ने यह भी कहा है कि अर्थव्यवस्था मजबूत हुई है मोदी सरकार में, लेकिन नोटबंदी और जी एस टी को लेकर बड़ा बयान और उस बयान से मिलता जुलता बयान जो विपक्षी देते रहे हैं या फिर दूसरे सहयोगी सवाल उठाते रहे हैं नोटबंदी को लेकर, तो बड़ी खबर JDU ने बयान देकर कह सकते हैं बवाल बढ़ा दिया है, भूचाल ला दिया है NDA के अंदर कि नोटबंदी से देश निराश हुआ, अपेक्षित परिणाम नहीं आए। इस खबर में इतना ही। अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगे तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि हमारी खबरें सबसे पहले आप तक पहुंचे। प्यार, समर्थन और सहयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
N S I T निखारता है आपकी प्रतिभा को। N S I T, a place to imagine, invent and inspire. N S I T, Amhara, Bihta, Patna.